जय जगन्नाथ, जय पंचसखा। Satya Bhanja के YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है।
Satya Bhanja YouTube channel में प्रकाशित होने वाले एक वीडियो का हम आज अनुवाद करेंगे, जो Satya Bhanja जी और पुलिन सर, जो कल्कि लीला पुस्तक के रचयिता बहुत बड़े रिसर्चर हैं, उनके बारे में है। और ये पिछले वीडियो जो हम गहिरा टिकरी के ऊपर किए थे उसका कंटिन्यूएशन वीडियो होगा। पिछले वीडियो में जो हम गहिरा टिकरी के ऊपर किए थे वहाँ पर हम लोगों ने देखा था पुलिन सर ने कैसे हमको बोला था विद टाइमलाइन कि गहिरा टिकरी में जो युद्ध होने वाला है वो सबसे उड़ीसा का सबसे बड़ा युद्ध होगा, जो उड़ीसा वासी पहले कभी देखे नहीं होंगे। और वहाँ पर बहुत रक्तपात होगा, रक्त का नदी बहेगा, सात दिन सात रात अंधेरा होगा। और वहाँ पर एक जो खड़ाऊ है वो प्रभु पहनेंगे और एक पत्थर का विमान भी है जो कली को लेकर श्री जगन्नाथ और श्री बलभद्र लेके कली को बांध कर लेके उस प्लेन से लेके कल्कि के पास लेके जाएंगे, प्रभु कल्कि के पास लेके जाएंगे। तो आज हम उसी गहरा टिकरी का कंटिन्यूएशन करेंगे और आगे देखेंगे कि पुलिन सर ने और क्या-क्या कहा है। युद्ध के वक्त प्रभु के साथ कौन-कौन रहेगा? प्रभु के पास तीन लाख सेना तो रहेगा, उसको छोड़ के भी और कौन-कौन रहेगा उसके बारे में जानते हैं। बट उससे पहले हमको इतना पता है कि जितने भी हमारे दुश्मन हैं, जो भी जवार होंगे, जो मुस्लिम्स होंगे, सब गहिरा टिकरी में आएंगे, क्योंकि उनको पता है कि बलराम, प्रभु बलराम और प्रभु जगन्नाथ गहिरा टिकरी में हैं और अगर वो उनको मार देंगे तो वो पूरा युद्ध जीत जाएंगे। सब सोचेंगे अगर उनको मार देंगे तो पूरा युद्ध वो जीत जाएंगे, मतलब उनको और किससे लड़ने का ज़रूरत नहीं होगा। तो मेन जो है आपका जगन्नाथ जी और बलराम, प्रभु जगन्नाथ प्रभु बलराम, उनको अगर वो ख़त्म कर देंगे तो युद्ध पूरा उनका हो जाएगा, पूरा देश उनका हो जाएगा, उनको वही लगेगा।
ये आपका मोकड़पा अछूता से लिया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कुछ कुछ कीवर्ड्स है, जैसे इंग्रेज, पाताल, संबल। तो इंग्रेज मतलब मेनली ब्रिटिश आर्मी होगा, पाताल मतलब अमेरिका है, तो बाली राजा का जन्म अमेरिका में हुआ होगा। और संबल मतलब जाजपुर यहाँ पर बोला गया है। तो अमेरिका और यूके दोनों हम लोगों को हेल्प करेंगे, तो दोनों का सेना इंडियन सेना को हेल्प करेगा, प्रभु को हेल्प करेगा। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रश्न आता है कि अब रशिया कहाँ होगा? रशिया तो हमारा मित्र देश है, क्या वो हमको हेल्प नहीं करेगा? नहीं, रशिया हमारे अगेंस्ट, हमारे खिलाफ में होगा वो। तो ये बहुत एक बड़ा प्रमाण है जहाँ रशिया जो हमारा मित्र देश है वो हमारे शत्रु हो जाएंगे।
यहाँ गोहिरा टिकरी में दमन लोगों का सफाया हो जाएगा, तो प्रभु वहाँ दमन लोगों को मार देंगे। जो बचे कुचे रहेंगे वो सब उड़ीसा छोड़ के चले जाएंगे और जाके वो Kashi नगरी में पहुँचेंगे और वहाँ भी उनके साथ युद्ध होगा और उनका सर्वनाश हो जाएगा, भगवान उनका पूरा सफाया कर देंगे। और उसके बाद एक बार पूरा दमन सबका सफाया हो जाए, फिर उसके बाद Kashi नगरी जल जलमग्न हो जाएगा, मतलब गंगा जल में डूब जाएगा, जल समाधि हो जाएगा Kashi नगरी का। अब Kashi में उनका सफाया कौन करेगा, प्रभु का क्या लीला है? तो Kashi में भी प्रभु बलभद्र का अंश अवतार होगा जो मुस्लिम लोगों को ख़त्म करेंगे। तो ये सब Kashi का जो बलभद्र का जो अंश अवतार है, इसके बारे में आप कल्कि लीला पुस्तक के अंश अवतार चैप्टर में आप देख सकते हैं, उसमें इस भक्त का नाम और डिटेल सब लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि पहले इंग्लैंड सेना जबर सेना के साथ लड़ेंगे, लड़ते लड़ते वो ऑलमोस्ट हार जाएंगे, तब अमेरिका सेना उनको हेल्प करने के लिए आएंगे। तो अमेरिका सेना जब आएंगे तब दोनों सेना को भी जबर सेना जो मुस्लिम सेना है वो भारी पड़ेंगे और उनको वहाँ से भगा देंगे। तो और तो इंग्लैंड और अमेरिका सेना, उसमें हम लोग का भारतीय सेना भी होगा, वो तीनों वहाँ से भाग जाएंगे। तो कटक तक जबर सेना आएगा, तो कटक शहर पहुँचने के बाद वहाँ भी जो बचे कुचे होंगे उनको उन लोग मार देंगे। और तो वहाँ पर क्या होगा, मारने के बाद उन लोग वहाँ पर रहेंगे। तब तक इंग्लैंड सेना, अमेरिका सेना और भारतीय सेना जो भी होगा वो वहाँ से सब भाग जाएंगे, कटक वटक छोड़ के सब वहाँ से भाग जाएंगे। तो ये इसका इस प्रसंग का जिस्ट ये है कि पहले ब्रिटिश सेना और कुछ भारतीय सेना होंगे, वो जबर सेना मुस्लिम सेना के साथ लड़ना स्टार्ट करेंगे। करने के बाद मुस्लिम सेना उन पर भारी पड़ेगा, तो ब्रिटिश सेना और इंडिया सेना जो भी बचे कुछ होंगे वो भाग जाएंगे वहाँ से। भागते भागते कटक तक आएंगे तो मुस्लिम सेना भी उनके पीछे आएगी कटक तक और वो वहाँ रुक जाएंगे। तो ब्रिटिश सेना इंडिया सेना वहाँ से भी कटक से भी भाग जाएंगे, आगे आ जाएंगे। और मुस्लिम सेना क्या करेगी, वहाँ पर वो जितने भी बचे कुछ लोग वहाँ पर हैं कटक वटक में, वहाँ पर उन लोग ख़त्म कर देंगे, विनाश कर देंगे उन लोग का, तो वहाँ नाश कर देंगे उन लोग का, मार देंगे सबको वहाँ। तब उन लोग वहीं रहेंगे, कटक तक रहेंगे। फिर कहीं से उनको खबर आ जाएगा कि जाजपुर में वहाँ पर अमेरिकन सेना, ब्रिटिश सेना, इंडियन सेना एकत्रित हुए हैं। तो जब उनको यह भनक लगेगा तब जबर सेना जो मुस्लिम सेना वो वहाँ तक आएंगे अटैक करने के लिए, जाजपुर आएंगे अटैक करने के लिए। जो गोहिरा टिकरी का जो टिकरी का जो युद्ध है वो वहाँ होगा। तब प्रभु जगन्नाथ और प्रभु बलभद्र अपने तीन लाख सेना के साथ वहाँ पर आएंगे। तब मुस्लिम लोगों को लगेगा कि अगर वो प्रभु जगन्नाथ और बलभद्र को वहाँ मार देंगे तब वो युद्ध जीत जाएंगे, पूरे देश को जीत जाएंगे। तो उन लोग वहाँ फुल फ्लेज में अटैक करेंगे और तब प्रभु जगन्नाथ और प्रभु बलभद्र उनका विनाश करेंगे, सबको ख़त्म कर देंगे वहाँ पर। और जो बचे कुचे रहेंगे, जो मैंने पहले कहा है, वो सब Kashi भाग जाएंगे और फिर Kashi में भी उनका अंत होगा और Kashi जलमग्न हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि सात दिन सात रात तक युद्ध चलेगा। पूरा जबर सेना के साथ भारतीय सेना, प्रभु का जो तीन लाख सेना होगा और इंडिया, अमेरिकन सेना, इंग्लैंड सेना, सब एक साथ रहेंगे और जबर सेना के साथ युद्ध करेंगे। तो सात दिन सात रात तक बहुत बड़ा युद्ध चलेगा, बहुत रक्तपात होगा और आठवें दिन प्रभु सब जबर सेना को ख़त्म करके इस युद्ध का ख़त्म, इस युद्ध को ख़त्म करेंगे। ये जुगांत मालिका श्यामदास ने लिखा है। यहाँ पर वो गुरु प्रभु श्री अनादि पुरुष प्रभु कालकी को बोला गया है। तो प्रभु जगन्नाथ और प्रभु बलभद्र वो कल्कि प्रभु के पास जाएंगे। ये भीमोबोई ने लिखा है। तो उन्होंने भी लिखा है कि युद्ध होगा आठ दिन तक और जितने भी अधर्मी लोग हैं, जितने भी हमारे दुश्मन हैं, दुश्मन के सेना है, उन सबका नाश और ख़त्म हो जाएगा। प्रभु उनको, उनका नाश कर देंगे, उनको ख़त्म कर देंगे। तब अनादि पुरुष ने, पुरुष क्या करेंगे और भीमोबोई ने उनका वर्णना किया है। यहाँ पर साफ आप सुन सकते हैं कि प्रभु उदय होंगे और प्रकट होंगे कली के अंत में ये लीला करने के लिए। प्रभु माँ के गर्भ से नहीं होंगे, वो प्रकट होंगे। जब ये युद्ध होगा, जब युद्ध आएगा गोहरा टिकरी के युद्ध, तब प्रभु प्रकट होंगे दुश्मनों का अंत करने के लिए। वो कैसे प्रकट होंगे वो पुलिन सर बाद में एक वीडियो बनाएंगे, तब वो कहेंगे डिटेल्स में। ये प्रभु के लीला के बारे में लिखा है कि प्रभु तैंतीस हाथ ऊपर, अराउंड फोर्टी सेवन फीट ऊंचा एक मंच होगा, उसके ऊपर प्रभु वहाँ बैठे रहेंगे और जितने भी भक्त हैं उनको पूरा घेर के, पूरा राउंड करके, सर्कल करके उनके चारों तरफ रहेंगे और वो भजन कीर्तन करते रहेंगे और वहाँ रास चल रहा होगा। तो प्रभु बीच में बैठे होंगे, तैंतीस हाथ ऊपर एक मंच में बैठे होंगे और जितने भी भक्तगण हैं सब प्रभु के चारों तरफ रहेंगे, भजन भजन कीर्तन और रास वो करते रहेंगे, प्रभु को सर्कल करके रहेंगे सब। इसका मतलब ये है कि सूर्य और चंद्र वो दोनों मानव शरीर रूप में आएंगे प्रभु के पास और उनके पास रहेंगे, यहाँ मुलाकात भी करेंगे उनके साथ।
तो ये Bhima Bhoi ने लिखा है और उन्होंने उसके बाद एक उपदेश भी दिया है। उन्होंने लिखा है उपदेश में कि चार युग में ऐसा युद्ध कभी नहीं हुआ है, ऐसा लीला भी कभी नहीं हुआ। जैसे युद्ध हो रहा है, प्रभु अपना लीला कर रहे हैं, रास चल रहा है, भक्त भजन कीर्तन कर रहे हैं, तो ये सब एक साथ कभी नहीं हुआ है। जैसे युद्ध के साथ साथ प्रभु लीला भी कर रहे हैं, भजन कीर्तन चल रहा है, रास चल रहा है, कोई भी जन्म में ऐसा नहीं हुआ है। ये पहला एक ऐसा युग होगा जहाँ पर ये सब एक साथ हो रहा होगा और ये प्रभु का लीला का एक पार्ट है। तो ये सब Bhima Bhoi ने लिखा है। तो चलिए दोस्तों, इसका तीसरा पार्ट भी बहुत जल्दी आने वाला है। चलिए भगवान का नाम लेते हुए और जय जगन्नाथ, जय पंचसखा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।